नमस्कार दोस्तों, अगर आपका pan card गुम हो गया है, कहीं खो गया है या फिर टूट गया है और उसका जो पैन नंबर होता है वो आपके पास नहीं है, आपने उसको नोट करके नहीं रखा है, नहीं उसका कोई फ़ोटो है, नहीं किसी जगह पे pan card दिए हैं, तो उस केस में दोस्तों अपना pan card को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, आपका जो pan card है उसको फिर से reprint कैसे करवा सकते हैं, तो इस Video में आप लोगों को पूरी जानकारी मिल जाएगी किस प्रकार से अगर पैन नंबर नहीं है फिर भी हम reprint कैसे करवाएं अपने pan card को। तो देखिए गाइज, हम आ चुके हैं request for reprint of PAN card. तो इस साइट का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप इस साइट पे आ सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका जो पैन नंबर वो पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास पैन नंबर नहीं है। तो अगर पैन नंबर नहीं है तो आप लोग कस्टमर केयर से बात कीजिए और उनको सारी जानकारी दीजिए कि आप उनको बोलिए कि सर मेरा जो pan card है वो गुम हो गया और मुझे अपना पैन नंबर भी नहीं पता है। तो आप कस्टमर केयर को बोल सकते हैं कि सर मेरा पैन नंबर जो है खो गया है, मुझे पैन नंबर भी नहीं पता है। तो आपसे कुछ सवाल पूछेंगे, आपका नाम पूछेंगे, आपका एड्रेस पूछेंगे, जो जो डिटेल्स पूछेंगे आपको सारी जानकारी सही से बता देनी है। उसके बाद आपको पैन नंबर नोट करा देंगे। तो उस पैन नंबर का जो नंबर बता देता हूँ कस्टमर केयर का उन्नीस सौ इकसठ है, मैं डिस्प्ले पे शो करा दूँगा, वो नंबर पे आप जाके बात कर सकते हैं। तो यहाँ पे गाइस सबसे पहले पैन नंबर आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे पैन नंबर डाल लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना पड़ेगा, ओनली फॉर इंडिविजुअल के लिए है। तो इंडिविजुअल वाले जो है वो यहाँ पे आप अपना पैन नंबर आधार नंबर डालिए। अब क्या करना है आपको, आधार नंबर डालने के बाद मंथ ऑफ बर्थ, तो डेट ऑफ बर्थ डाल देना है कि किस मंथ में जन्म हुआ है, और यहाँ पे ईयर डाल लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम ईयर भी डाल लेते हैं, सारी कुछ डाल लेते हैं। अब यहाँ से G S T N number optional है, उसको नहीं भरना है। उसके बाद आपको इस टर्म एंड कंडीशन पे अप्लाई कर देना है, ठीक है गाइज। तो इस टर्म एंड कंडीशन को टिक कर देना है। और यहाँ पे देख लीजिए, अगर आप इंडिया से बाहर कहीं pan card मंगवा रहे हैं तो आपको देने पड़ेंगे नौ सौ उनसठ रुपये, और इंडिया में pan card मंगवा रहे हैं तो आपको पचास रुपये देने पड़ेंगे पोस्ट ऑफिस का जो चार्ज है वो। अब यहाँ पे कैप्चा को हम फिल कर लेंगे और यहाँ से हम सबमिट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ से आपका डिटेल्स जो होगा वो अगर जानकारी अच्छे से भरे होंगे तो यहाँ पे आपका डिटेल्स जो होगा बिल्कुल सही से आ जाएगा। तो यहाँ पे गाइस देख लीजिए हमारा जो डिटेल्स है वो आ चुका है आप लोगों के सामने लाइव। यहाँ पे देख लीजिए, सबसे ऊपर पैन नंबर, नीचे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और आपका जो एड्रेस होगा ये सारा कुछ यहाँ पे आ जाएगा। तो ये सब आने के बाद आपको नीचे आ जाना है और यहाँ से आप अपना जो ओटीपी है किस चीज़ पे रिसीव करना चाहते हैं सबसे पहले। तो अब यहाँ से आपको अपना जो pan card है वो मंगवाने के लिए आपको यहाँ से क्या करना पड़ेगा, सिलेक्ट फ्रॉम बिलो ऑप्शन, तो आपको इनमें से दोनों को सिलेक्ट कर लेना है।
बोथ। हम बोथ ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पे मोबाइल नंबर यहाँ से सेलेक्ट रखते हैं और I agree पे क्लिक करते हैं। ओटीपी कहाँ पे गिराना है तो हम मोबाइल नंबर सेलेक्ट किए, अब जनरेट ओटीपी कर देंगे क्लिक। अब यहाँ से हमको क्या करेगा, हमारे मोबाइल नंबर पे जो है ओटीपी आ जाएगा, तो उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करना है। तो ओटीपी आ चुका है, अब उस ओटीपी को हम यहाँ पे डाल लेते हैं। तो गाइज हमने यहाँ पे ओटीपी डाल दिया, अब यहाँ पे वैलिड पे क्लिक कर देंगे। तो गाइज बस अब आपको यहाँ से अपना बिल पेमेंट करना है पचास रुपये का। तो आप यहाँ से किस चीज़ से पैसे कटवाने चाह रहे हैं पचास रुपये का, वो यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से पैसे दे देना है। I agree term and condition पे क्लिक करना है, प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कर देना है और पचास रुपये का यहाँ पे पे कंफर्म पे क्लिक करके आपको पैसे पचास रुपये दे देने हैं। ठीक है गाइज, तो आपको ये यहाँ पे स्कैनर मिल जाएगा, आप यहाँ से इस स्कैनर की मदद से अपना पेटीएम की मदद से यहाँ से पैसे कटा सकते हैं। प्रोसीड पे हम क्लिक कर देंगे और जो हमारा जो पैसा है वो कट जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग भी अपना pan card मंगा सकते हैं बिल्कुल आसानी से दोस्तों। तो I hope guys आप लोगों की जानकारी अच्छी लगी, अच्छी लगी हो तो एक लाइक कीजिए, चैनल पे फर्स्ट टाइम सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए बाय। और pan card का स्टेटस कैसे देखना है इसको अगर अप्लाई कर दीजिएगा, उसके बाद इसका स्टेटस कैसे देखना है तो इस लेफ्ट वाले Video को देख लीजिए, और नया pan card अप्लाई कैसे करना है तो इस राइट वाले Video को देख।